आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हम इस क्वेश्चन में दे रखा है कि अगर P जो हमारा सेट है वो कंटेन करता है A B C को और जो Q है हमारा सेट वो एलिमेंट R को कंटेन करता है। तो बोला है कि P cross Q को फॉर्म करो, ठीक है, और Q cross P वाले सेट को भी फॉर्म करो। तो सबसे पहले अपन P cross Q को फॉर्म करते हैं। देखो अगर P cross Q में अगर यहाँ पे M और N type में कुछ पेयर बना दूं तो ये क्या होता है, ये हमारा जो M होता है वो बिलोंग करता है P वाले सेट से और जो N होता है वो बिलोंग करता है Q वाले सेट से। देखो तो P cross Q का मतलब होता ही है पेयर बनाना, ओके, जहाँ पे M हमारा क्या होता है P वाले सेट से बिलोंग करता है और N हमारा Q वाले सेट से बिलोंग करता है, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पे अपन P cross Q बनाते हैं, इसका सेट बनाते हैं, तो देखो पेयर बनेगा हमारा, तो P वाला एलिमेंट यानी A का पेयर बनेगा Q के एलिमेंट के साथ, B का भी पेयर बनेगा Q के एलिमेंट के साथ और C का भी पेयर बनेगा Q के एलिमेंट के साथ। सबसे पहले A का पेयर बनाते हैं, तो A का R के साथ देखो हमारा पेयर बन गया और B का भी पेयर बनेगा किसके साथ, R के साथ, C का भी पेयर बना दो R के साथ, तो ये हमारा P cross Q आ गया। सिमिलरली Q cross P हमें निकालना है, Q cross P अपन निकाल लेते हैं। तो देखो Q का यानी कि इसका इसका पेयर बनेगा हर एक एलिमेंट ऑफ P के साथ, तो R का पेयर बनाओ A के साथ, फिर R का B के साथ और R C के साथ। तो ये क्या हो जाएगा, R का A के साथ, R का B के साथ और R का C के साथ पेयर बन गया, ठीक है। तो देखो हमसे यही पूछा था, सेट बनाओ P cross Q और Q Q cross P को, ठीक है। तो सेट हमने देखो ये बना रखा है, ये हमारा है P cross Q और ये हमारा है Q cross P वाला, ठीक है। तो ये हमने देखो सेट बना रखा है, सेट के ये एलिमेंट है और Q cross P वाले के ये एलिमेंट आ गए, ठीक है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।